पुलिस मुख्याले भुपाल के द्वारा माफियाओं के विरूद्ध चलाये जा रहे अभियान के तहद बढ़वानी जिले के थाना पलसुद द्वारा 31 किलो ग्राम अवेद मादक पदार्त गांजा जब्त कर आरोपी को गिरफतार कर लिया गया है मुकबीर से सूचना मिली थी कि ग्राम जाल कोड़ा पुजारा फालिया में कमल पिता चरजीत बारला ने अपने कपास खेत के बीच में सफेद रंग की मच्छर दानी में गांजा सूखने के लिए छिपा रखा है जल्दी जाने पर पकड़ा जा सकता है विलम्ब होने की दसा में आरोपी के भाग जाने तथा माल को अफ्रा तफरी करने की संभावना है मुकबीर से सूचना मिलते ही वरिश रदिकारियों का उगत कराकर दिसा दिर्देश प्राप्त कर मैं फोर्स के रवाना होकर बतायेगा इस्थान पुजारा फालिया पहुचे तो जहां पर एक वेक्ति कपास के खेत में पूलिस को देखकर नीचे जुक कर छिप गया उसके पास एक सपेद रंग की मच्चेदानी में लगे कपड़े को गांजा जिसी वस्तु दिखाई दी तार्च की रोशनी में उक्ते वेक्तियों घेरा बंदी कर पकड़ा गया और नाम पता पूछा को उसने अपना नाम कमल उर्फ कमला पिता चरंजीत बारेला बताया ज जो सामग्डी बेश्ते हैं उनके अभियान चलाए जारा है इस तंबन में स्रीमान पुरिदेक चक मोदे को विश्वस्नी सूचना मिली थी कि गाम जाड़ कोला में कुछ लोग गांजे की तर्सकरी कर रहे हैं स्रीमान पुरिदेक चक मोदे बढ़वानी के मारदर्शन में अधिक चक मोदे बढ़वानी के निर्देशन में थाना प्रवारी पलसूत तरी अनिल वर्मान की टीम द्वारा जाड़ कोला में सर्च की गई सर्च के दवरान मुख्मिर से उनकी सूचना प्राथ हुई कि जाड़ कोला पुजारी फ़लिया का कमल उर्फ कमला बारेरा अपने खेत में अवैज रूप से गांजा बेशने के लिए रखा हुआ है इस सूचना पर थाना प्रसूत के स्टाब द्वारा थाना प्रवारी अ मच्चा दानी के कपड़े में जी कपड़ा था उसमें गांजा रखा हुआ तो इसे पूश्टाज किया गया था बताए कि यह बेशमजे के लिए वह रखा हुआ है तो उसने अभी पूस्टाज में ही बता है कि उसने बीज अपने खेत में डाल दिया थे जो हुगाए थे जिससे वो गांजा बेश दिकले ले जा रहा है तो इस एरिये में और भी खेती पाई जाने की आसंगा इस तम्मन में और ख़बर जुटाई जा रही है जिसी कोई बु सब्सक्राइब तरें और पास में लगें डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भीना भुलेंगें अब कर दो